हाय एवरीवन, सो मैं हूं Bhavna Batla from the Wheel Of Fortune 369 से आप सभी की tarot card रीडर, और आज हम चेकआउट करने वाले हैं आपके पर्सन की EVENING THOUGHTS और इवनिंग एनर्जीज। ओके, लेकिन उससे पहले अगर आप नए हो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप चाहते हैं मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊँ। अगर ये वीडियो आपके साथ रेजोनेट करती है, आप क्लेम करना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। सो गाइज, आप मेरे WhatsApp GROUP भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। अगर आप ये एनर्जाइज Bracelet लेना चाहते हैं तो आप मेरी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरी टीम का नंबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये एनर्जाइज Bracelets, अ, जो हैं आपके नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ से एनर्जाइज करके आपको सेंड करे जाते हैं। तो अगर आप ये Bracelet लेना चाहते हैं तो आप ये मेरी टीम से बुक कर सकते हैं। आगे अगर हम चले तो जब आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करेगी। और साथ ही साथ ये जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, मेल फीमेल कोई भी देख सकता है, कोई भी एज ग्रुप का पर्सन देख सकता है। ये एक जनरल TIMELESS COLLECTIVE READING है। ओके, एंड, uh, जब मैं कार्ड को शफल करूँ तो अपने पर्सन के बारे में सोचिए ताकि ये रीडिंग एक बहुत ही अच्छे लेवल से आपके साथ रेजोनेट कर सके। ठीक है, जितना पार्ट भी इस रीडिंग में आपके साथ रेजोनेट करता है रखना है, जो पार्ट रेजोनेट नहीं कर रहा है उसे डेफिनेटली इग्नोर करें। चलिए तो फिर चेकआउट करते हैं किस एनर्जी में है आपके पर्सन आज सुबह, सो आज शाम, sorry. So please divine universe angels spirit guides बताएं मेरे व्यूअर्स को कि जिस पर्सन के साथ मेरे व्यूअर्स डील कर रहे हैं, जिस पर्सन ने उनको नो कॉन्टैक्ट सेपरेशन दिया है। ओके, अपने आप पहला आया है nine of wand, Aries, Leo and Sagittarius. उस व्यक्ति की क्या एनर्जी है, किस हाल में है वे व्यक्ति आज शाम। ओके, सो यहाँ पर है पेज ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी, एस ऑफ पेंटिकल, ठीक है, nine of pentacles, oh sorry, two of pentacles, six of pentacles की एनर्जी, टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉन की एनर्जी बहुत स्ट्रांग नजर आ रही है। यहाँ पर है सेवन ऑफ स्वॉर्ड की energy bottom of the deck में, ठीक है। ओके, पहले हम और भी कार्ड्स निकालते हैं। So please divine universe angels spirit guides बताएं मेरे व्यूअर्स को कि जिस व्यक्ति के बारे में मेरे व्यूअर्स सोच रहे हैं, अपने आप ही थंडरबोल्ट की एनर्जी आई है, उस व्यक्ति की क्या एनर्जी है आज शाम, किस हाल में है वो व्यक्ति आज शाम। ठीक है, पॉसिबिलिटीज, थंडरबोल्ट के बाद ही पॉसिबिलिटी की एनर्जी उठकर आई है। Schizophrenia, slowing down, existence and bottom में we have conscience की एनर्जी। ब्यूटीफुल। ओके, तो जिस व्यक्ति के साथ आप डील कर रहे हो उनके zodiac signs Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra and Aquarius and Aries, Leo and Sagittarius होने के बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चांसेस मुझे यहाँ देखने को मिल रहे हैं। यहाँ मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे आपके व्यक्ति, आपके पर्सन, डेफिनेटली आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा परेशान और दुखी, सैड एनर्जी में कहीं ना कहीं नज़र आ रहे हैं। किसी बात को लेकर चिंता करते हुए से दिख रहे हैं, स्ट्रेस लेते हुए से नज़र आ रहे हैं। ऐसी एनर्जी है, थंडरबोल्ट की एनर्जी यहाँ पर है। जनरली बताऊँ ना तो मुझे यहाँ पर ऐसे दिख रहा है जैसे आप ना अपने पार्टनर के लिए उनके मतलब उनके गाइड भी थे, उनके केयर टेकर भी थे और एक तरीके से उनकी जैसे मदर केयर करती है, जैसे उनकी फादर केयर करती है, वैसे आपने हमेशा उनकी केयर करी है। एज अ फ्रेंड आपने हमेशा उन्हें गाइड करा है। तो यहाँ मुझे ऐसी एनर्जी देखने को मिल रही है जहाँ पर आपके पार्टनर के लिए मतलब आप सब कुछ थे उनके, ठीक है। और जब से ये नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन आई है, जब से ये सेपरेशन की सिचुएशन आई है ना, आपके पार्टनर, ठीक है, आ, मतलब बहुत ज़्यादा परेशान, दुखी से नज़र आ रहे हैं मुझे। ऐसी एनर्जी उनकी दिख रही है जहाँ पर वो ये सोचते हुए से दिख रहे हैं कि भाई अब मैं किससे शेयर करूँ वो सारी बातें। वो ना आपके पर्सन में भी आपके साथ या तो सब कुछ शेयर करते थे और अगर सब कुछ नहीं भी था तो एटलीस्ट अपनी प्रॉब्लम्स तो वो आप ही के साथ शेयर करते थे, है ना। आप ही से उनके सोल्यूशन पूछते थे, एक गाइड की तरह हमेशा आपसे हेल्प ली है उन्होंने। और आज कहीं ना कहीं वो ये सोचते हुए से नज़र आ रहे हैं कि अब कौन रह गया है उनकी ज़िंदगी में जो उनको इस तरीके से गाइड करे, उनको सपोर्ट करे, उनको हेल्प करे, उनको ये बताएं कि आगे क्या करना है, आगे कैसे चलना है, क्या स्टेप्स लेने हैं। कोई नहीं है अब उनकी ज़िंदगी में ऐसा। ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है जहाँ पर इस समय काफ़ी परेशान से नज़र आ रहे हैं, मे बी रो भी रहे हूँ, ठीक है, मे बी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में भी हूँ, ठीक है, किसी भी काम में मन नहीं लग रहा है उनका, ऐसी उनकी एनर्जी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है। मे बी आप लोगों के बीच में किसी चीज़ को लेकर बहुत स्ट्रांगली फाइट भी हुई है और बहुत कुछ है जो आपके पार्टनर ने आपसे कहा है, ठीक है, और आज कहीं ना कहीं इस समय वो पछताते हुए से नजर आ रहे हैं कि इतना कुछ कहने के बाद वो आपको फेस कैसे करेंगे, आपसे बात कैसे करेंगे, ठीक है। देखिए मेनली तो मुझे यहाँ पर ये दिख रही है कि वो ना उनको एक गाइडेंस की ज़रूरत है। यहाँ पर भी आप पेज ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी देखोगे ना, पॉसिबिलिटी, यहाँ पर वेटिंग की एनर्जी, मे बी आपके पार्टनर को ना गाइडेंस की ज़रूरत है, गाइडेंस चाहिए उनको अपनी लाइफ में कि कोई उन्हें समझाए, समझाएं कि ये जो सिचुएशन उनकी लाइफ में चल रही है ना, ये सिचुएशन से कैसे वो डील करें। डेफिनेटली ये चीज़ें उनको पसंद नहीं आ रही है, जो कुछ भी इस समय उनकी लाइफ में चल रहा है ना उनको पसंद नहीं आ रहा, वो उसे बदलना चाहते हैं, चेंजेस करना चाहते हैं, लेकिन बदल भी नहीं पा रहे हैं, ठीक है। ये उनकी कुछ ना कुछ एनर्जी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है जहां पर वो आपसे बात भी करना चाहते हैं, ठीक है, आपकी तरफ आना भी चाहते हैं ये शख्स, लेकिन वहीं पर वो रुक भी जाते हैं। इनके खुद के डर उन्हें रोक देते हैं, ठीक है, उनके खुद के इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स अगर आप कह लीजिए, या उनके खुद की आ, अंदर जो उनकी प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, जो उनकी सोच है, जो उनके थॉट्स है, वो उन्हें रोक देती है आप तक पहुंचने से।
देखिए, आपके पार्टनर ना कहीं ना कहीं आपसे डेफिनेटली आएंगे, बात भी करेंगे, आपसे कम्युनिकेशन करेंगे, ठीक है। वो इस समय तो डाइसी से हो रखे हैं और वही डाइसी बिहेवियर उनका स्लो डाउन कर देता है उनको, ठीक है, उनको स्टेप नहीं लेने देता है, उनकी कन्फ्यूजन ही उनको आगे स्टेप नहीं लेने दे रही है। लेकिन वो डेफिनेटली आपकी तरफ आएंगे, आपसे बात करेंगे, ठीक है, और आपको कहीं ना कहीं बताएंगे कि वो कितने पेन से वो गुजरे हैं, कितने दर्द, कितनी तकलीफ से आपके पार्टनर गुजरे हैं, ठीक है। थोड़ा आपके पार्टनर ऐसा नेचर हो सकता है मैनिपुलेशन, यानी अगर इतना तकलीफ है तो वो उसे इतना बढ़ा चढ़ा के बताएंगे, तो वो उनकी कुछ ना कुछ एनर्जी मुझे यहाँ पर दिख रही है, जाकि छोटी सी बात को बड़ा बनाना, ठीक है, बना बड़ा बनाकर उसको पेश करना अपने सामने, आपके सामने। तो वो एनर्जी भी मुझे यहाँ देखने को मिल रही है जहाँ पर आएंगे और जब आपकी उनसे बात होगी ना, तो कहीं ना कहीं आप ये चीज़ रियलाइज़ करोगे कि वो बहुत इमोशनल होकर आपसे बात करेंगे, ठीक है, अपने पेन्स आपको बताएंगे, अपनी तकलीफ आपको बताएंगे, आपको बताएंगे कि वो कैसे नहीं रह पाए आपके बिना। तो वो बात भी होगी और इस बार सिर्फ एक बार बात नहीं होगी बल्कि बात शुरू हो जाएगी, ठीक है। जो अभी तक ये पैटर्न चल रहा था ना आप लोगों की लाइफ में कि बात हो रही है, फिर कट ऑफ हो जाता है, फिर बात होती है, फिर कट ऑफ हो जाता है, लेकिन अब जब आपकी आपके पार्टनर से बात होगी ना तो वो पैटर्न ख़त्म हो चुका होगा, ठीक है। और आपके पार्टनर से जो आपकी बातें शुरू होंगी तो वो बस शुरू होंगी, फिर उसमें कट ऑफ वाली एनर्जी नहीं आएगी। ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है, क्योंकि आपके पार्टनर को ये एग्जिस्टेंस की एनर्जी मिली है, यानी कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को ये रियलाइजेशन हुआ है बहुत स्ट्रांगली कि वो नहीं रह पाएंगे आपके बिना, नहीं रह सकते। उनको ना ये चीज़ समझ में आ रही है इस समय कि अगर अब उन्होंने आकर आपसे बात नहीं करी ना, अब अगर आपको उन्होंने आकर कमिटमेंट नहीं दी या अब अगर उन्होंने अपने दिल के हाल आपको नहीं बताया तो शायद बहुत देर हो जाएगी। उनको ये चीज़ रियलाइज़ हो रही है कि बहुत देर हो जाएगी फिर उसके बाद, फिर वो कभी भी वो बातें आपसे नहीं कह पाएंगे, कहीं आप उनसे पूरे तरीके से अलग हो जाओगे, ऐसी उनकी फीलिंग आ रही है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं वो आपकी इंपॉर्टेंस को समझ रहे हैं। जो लेसन उन्होंने इस सेपरेशन में सीखना था वो लेसन भी कहीं ना कहीं वो सीख चुके हैं। डेफिनेटली नो डाउट कि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा एरोगेंट है, बहुत ज़्यादा इगोइस्टिक हैं, लेकिन उतने इगोइस्टिक एरोगेंट होने के बावजूद वो आएंगे आपसे बात करने। गेटिंग माय पॉइंट, ठीक है। वो इतने एरोगेंट और इतने एटीट्यूड में होने के बावजूद आएंगे और आकर आपसे सॉरी भी कहेंगे, अपनी गलती भी मानेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं उनको रियलाइजेशन होता हुआ सा नजर आ रहा है। एग्जिस्टेंस का कार्ड है, यानी एक स्ट्रॉन्ग रियलाइजेशन कहीं ना कहीं उनकी ज़िंदगी में आता हुआ सा दिख रहा है मुझे। और खुद आएंगे आगे से, अपनी खामोशी तोड़ेंगे अब वो आपके पार्टनर, ठीक है, जो इतने समय से अपने मुंह पर चुप्पी लगाकर बैठे हुए हैं, नहीं आ रहे हैं कुछ भी कहने, लेकिन अब वो आएंगे और अपनी खामोशी भी तोड़ेंगे और आपसे बहुत कुछ है जो वो कहेंगे। और आप खुद देखोगे कि कितने चेंजेस, कितने चेंजेस आपके पार्टनर के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। Getting my point?
देखो आई कैन सी दैट कि आपने बहुत वेट करा है अपने पार्टनर का, ठीक है? तो वो डेफिनेटली वो वेट जो है वो ओवर होता हुआ सा भी नज़र आ रहा है, ठीक है? अब वो इंतज़ार ख़त्म होगा। जो कुछ जितना आपने केयर, आपने सपोर्ट, आपने लव इस रिलेशनशिप में इन्वेस्ट करा है, अब बारी है कि आपको भी वो लव, वो सपोर्ट, वो केयर मिले। ओके, सो ये कुछ उनकी एनर्जी है। अगर डेफिनेटली ये चीज़ें आपके साथ रेजोनेट करती हैं तो लाइक, कमेंट, फॉलो, शेयर ज़रूर करिए। This is all for today. Thank you so much, bye and take care.